नमस्कार दोस्तों, मैं फिर हाजिर हुई हूँ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर। तो दोस्तों, आज के वीडियो में जो मैं आपको बताने वाली हूँ, इस बुक के बारे में बताने वाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये जो बुक है ल्यूसेंट की सामान्य ज्ञान की ये बुक है, जीके की ये बुक है और ये ल्यूसेंट पब्लिकेशन द्वारा क्या प्रकाशित की जाती है। तो इस बुक के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ कि इस बुक को कैसे कवर किया जाए कम से कम समय में। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। कुछ भी बताने के पहले मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि ये मेरा पर्सनल सजेशन है जो भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। हो सकता है किसी और चैनल पर इसी बुक के बारे में पढ़ने का और कोई तरीका बताया गया हो, तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको किस वीडियो को फॉलो करना है। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो दोस्तों देखिए, ये जो बुक है ल्यूसेंट सामान्य ज्ञान जीके की, ये जो बुक है ये एसएससी और रेलवे के लिए काफी स्टूडेंट सजेस्ट करते हैं। अगर आप एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसी भी एसएससी एग्जाम्स में जहां पे जीएस आता है, या रेलवे की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको ये बुक खरीदनी चाहिए। अब मैं आपको बताऊं कि ये बुक क्यों खरीदनी चाहिए, क्योंकि जो ये बुक है ये बहुत ही अच्छी तरीके से लिखी गई है और ये काफी सालों से ये जो बुक है स्टूडेंट्स द्वारा क्या पढ़ी जा रही है, ठीक है। और जो इसका रिव्यू भी है वो भी बहुत अच्छा दिया गया है। स्टूडेंट्स जो भी आपने देखा होगा, अगर आपने एसएससी टॉपर्स या फिर रेलवे एग्जाम्स में जो टॉप किए हैं स्टूडेंट्स या जिन्होंने एग्जाम क्लियर किया है, उन स्टूडेंट का ये बुक पढ़ी होती है। ओके, अब मैं इसकी अगर खास बात बताऊं तो इस बुक में क्या जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है हर एक सेक्शन के, चाहे मैं इतिहास की बात करूं, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत या फिर आधुनिक भारत की, उसके साथ साथ विश्व इतिहास, भूगोल, भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय संविधान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और आपका जीव विज्ञान, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, विविध खेलकूद और कंप्यूटर, मतलब यहाँ पर हर टॉपिक को काफी अच्छे से कवर किया गया है। पॉइंट वाइज ये बुक दी गई है जिसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर किया गया है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर किया गया है। तो अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो या रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको ये बुक खरीदनी चाहिए। ग्रुप सी, ग्रुप डी के जो एग्जाम्स होते हैं उनके लिए भी ये बुक बहुत अच्छी मानी गई है। ओके दोस्तों, तो अब मैं बात करती हूँ कि इस बुक को अच्छे से कवर कैसे किया जाए कि आप कम टाइम में इसको पढ़ सकें। तो देखिए, किसी भी एग्जाम में किसी सब्जेक्ट को कवर करने के लिए ये सबसे ज्यादा जरूरी रहता है उसका मल्टीपल टाइम रिवीजन, क्योंकि देखिए ऐसा नहीं है कि आपने ये बुक एक बार कंप्लीट कर ली, अगर आपने उसका रिवीजन नहीं किया तो डेफिनेटली आपको कुछ भी याद नहीं रहेगा। तो ये मेरा पर्सनल सजेशन है आपको कि जब भी आप किसी बुक को पढ़ें, एक जब पॉइंट कवर हो जाए, फॉर एग्जांपल अगर कोई टॉपिक कवर हो जाता है या कोई एक सेक्शन कवर हो जाता है तो आपको उसका रिवीजन जरूर करना चाहिए, ठीक है, कोई दूसरे टॉपिक की ओर बढ़ने से पहले। क्योंकि देखिए आपने फॉर्मल रीडिंग की, ठीक है, आपने रीडिंग की, फॉर एग्जाम्पल प्राचीन भारत आपने पढ़ लिया, प्राचीन भारत का इतिहास के स्रोत पढ़ लिए, प्रागैतिहासिक काल पढ़ लिया, सिंधु सभ्यता, वैदिक सभ्यता सब पढ़ लिया प्राचीन भारत के इतिहास का, ठीक है। अब आपने क्या केवल एक रीडिंग लगाई है, ओके, आप नेक्स्ट कूद गए मध्यकालीन भारत पर।
ठीक है, अब क्या होगा आपको कि प्राचीन भारत का इतिहास जो आपने पढ़ा है वो एक दो दिन तो याद रहेगा, पर क्या करोगे, बहुत सारा जब आपके पास कंटेंट हो जाएगा ना तो आपको कुछ भी याद नहीं रहेगा अगर आपने एक बार रीडिंग करी है। उसका मेन रीजन ये है कि इस बुक में क्या है, आपको केवल पॉइंट्स कवर किए गए हैं, ठीक है, केवल पॉइंट्स इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स होते हैं, इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स हैं वो कवर किए गए हैं, ठीक है। क्योंकि अगर हम किसी कहानी को पढ़ते हैं ना, फॉर एग्जाम्पल हम एनसीईआरटीज पढ़ते हैं, तो हमें एनसीईआरटीज में क्या रहता है, वो कहानी पूरी याद रहती है कि किस तरीके से क्या हुआ था, किसने कब युद्ध किया, कौन सा युद्ध हुआ, क्यों हुआ, उसका कारण क्या था। पर इस इस बुक में जो कवर किया गया है केवल इतना बताया होगा कि ये, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं किसी युद्ध की बात करूं, पानीपत के युद्ध की बात करूं, तो पानीपत का युद्ध कब हुआ था, किसके बीच हुआ था, बस इतना सा दिया हुआ है, ठीक है। इस कारण इस बुक को रिवीजन करने में या याद करने में थोड़ी कठिनाई होती है, परंतु ये बुक को पढ़ना बहुत ही ज्यादा जरूरी है और आप इसका अगर मल्टीपल टाइम रिवीजन करोगे तो डेफिनेटली आपको ये बुक याद हो जाएगी। तो मेरा सबसे पहला सजेशन यही था कि अगर आप किसी सेक्शन को कंप्लीट करते हैं तो उसके बाद एक बार रिवीजन करिएगा दूसरे सेक्शन पर जाने से पहले। ओके, चलिए अब बात करते हैं इस बुक की। तो देखिए यहाँ पर मेरा आपको पर्सनल सजेशन एक और है, वो ये है कि सबसे पहले आप ये विविध वाला सेक्शन कंप्लीट करिएगा, ठीक है। ये जो विविध वाला सेक्शन है जिसमें भारत में प्रथम महिला, भारत में प्रथम पुरुष, भारत में प्रथम अन्य, भारत में सर्वाधिक बड़ा, सर्वाधिक छोटा, विश्व में पत, विश्व में प्रथम, विश्व में सर्वाधिक बड़ा, छोटा, लंबा एवं ऊंचा, प्रमुख देशों के राष्ट्र चिन्ह, ये सब जो यहाँ पे कवर किया गया ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं खासकर रेलवेज में। और आपने एक चीज और देखी होगी कि एसएससी और रेलवेज में जो क्वेश्चन का टाइप होता है, जो जीएस सेक्शन के क्वेश्चन आते हैं, वो काफी सिमिलर होता है, ठीक है, काफी सिमिलर होता है। तो विविध का सेक्शन आपको सबसे पहले पढ़ना है और इसका रिवीजन करना है, ठीक है, ताकि आपको ये याद रहे। तो विविध का सेक्शन जैसे ही आपने कंप्लीट किया, अब आप इसको क्या कर सकते हो, अब आप शुरुआत से इसको पढ़ सकते हो। अब हम आगे कहां पर, अब हम आगे इतिहास पर, ओके, अब आगे इतिहास पर। अब देखिए इस बुक में मैंने आपको पहले भी बताया कि बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं दिया हुआ है कि कोई कहानी की तरह दिया हो, इस बुक में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर किए गए हैं। तो आप चाहो तो प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ लो, चाहे आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ लो। तो जैसा कि आपने देखा होगा, एनालाइज किया होगा, तो एसएससी एग्जाम्स में या रेलवे एग्जाम्स में सबसे ज्यादा पूछा जाता है आधुनिक भारत का इतिहास। तो आपको क्या करना है, देन आधुनिक भारत के इतिहास पर आ जाइएगा। आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ने के बाद जैसे ही आपको क्लियर हो जाए, अच्छे से रिविजन हो जाए आपका, देन आप पढ़िएगा भारतीय संविधान, मतलब इंडियन पॉलिटी वाला सेक्शन इसका कंप्लीट करेगा, क्योंकि इंडियन पॉलिटी से भी इसमें सवाल सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं रेलवे एसएससी के एग्जाम्स में। जैसे ही आपका भारतीय संविधान का पोर्शन कंप्लीट होगा, आप पहुंच जाइएगा भारतीय अर्थव्यवस्था पर, ठीक है। भारतीय अर्थव्यवस्था पर पहुंचने के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था भी अर्थव्यवस्था के भी काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो भारतीय अर्थव्यवस्था को कवर करने के बाद अच्छे से आप पहुंचिएगा भूगोल पर, ठीक है। अब भूगोल की अगर मैं बात करूं तो भूगोल यहाँ पे आपको क्या करना है, ये मेरा पर्सनल सजेशन है आपको कि जो भूगोल का जो सेक्शन है भूगोल का सेक्शन आप एनसीईआरटी प्लस इससे कंप्लीट करेगा। वो इसलिए क्योंकि देखिए, भूगोल को जब तक आप समझोगे नहीं ना तो आपको यहाँ पर कुछ समझ नहीं आने वाला है। यहाँ पर बस आप ये बता दोगे कि विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, विश्व की सबसे छोटी नदी कौन सी है, ये सब आप रटने वाली जो चीजें हैं वो आप बता दोगे, परंतु जो भूगोल को आपको समझने वाला पोर्शन है, जो आपको समझना है, फॉर एग्जाम्पल ब्रह्मांड, सौरमंडल, पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, तो यहाँ पर क्या याद करने वाली चीजें दी हुई है। ऐसा नहीं है कि आपको ये समझ नहीं आएँगी डायरेक्ट, क्योंकि भाषा बहुत सरल है, आप समझ सकते हो, परंतु अगर अच्छे से भूगोल का सेक्शन आपको कंप्लीट करना है तो मेरा ये पर्सनल सजेशन है आपको कि आप एनसीईआरटी प्लस इससे पढ़िएगा भूगोल का सेक्शन, ठीक है। भूगोल का सेक्शन इसलिए आप इससे पढ़िएगा क्योंकि भूगोल को समझना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, अदरवाइज अगर थोड़ा सा भी डीप पूछ लिया गया भूगोल तो आप नहीं कर पाओगे क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको समझने के लिए ये जरूरी है कि पहले आप एनसीईआरटी पढ़ें और फिर इस बुक को आप पढ़ सकते हैं। देन आप अगर आपने भूगोल पढ़ लिया तो फिर आप आ जाइए साइंस पर। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स आप पढ़ लीजिएगा, ये बहुत अच्छे से लिखा हुआ है यहाँ पर। जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और सॉरी फिजिक्स, केमिस्ट्री और आपका बायोलॉजी का सेक्शन है वो आप अच्छे से पढ़िएगा, बहुत अच्छे से दिया हुआ है यहाँ पर, मेन डेफिनेशन दी हुई है। बायोलॉजी का भी सेक्शन काफी अच्छे से कवर किया गया है और रसायन विज्ञान का भी काफी अच्छे से कवर किया है। तो आप साइंस का सेक्शन पढ़ने के बाद आप पहुंच जाइएगा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पर। फिर कंप्यूटर का सेक्शन पढ़ लीजिएगा जो कि इसमें काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इसमें कवर किए गए हैं। देन आप खेलकूद पढ़ सकते हैं। खेलकूद वैसे इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि खेलकूद से भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। अब आपका प्रश्न ये होगा कि क्या हम इसको यूपीएससी के लिए पढ़ सकते हैं? तो देखिए, यूपीएससी के लिए मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगी इस बुक को कि आप शुरुआती दौर पर ही ल्यूसेंट पढ़ना चालू कर दें। देखिए, बुक बहुत मोटी है, पहली बात तो ये, ये बुक बहुत मोटी है। देखिए, अगर आप इस बुक को कंप्लीट भी कर लेते हो, एक बार पढ़ भी लेते हो, तो इसमें से कुछ याद नहीं रहने वाला है अगर आप मल्टीपल टाइम रिवीजन नहीं करोगे तो, ठीक है। तो बेटर है कि आप कोई एनसीईआरटी पढ़ लो, उसका रिवीजन कर लो, उसके नोट्स बना लो, है ना। तो यूपीएससी के लिए मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगी कि इसको, इस बुक को आपको खरीदना चाहिए, परंतु जो स्टेट पीसीएस का एग्जाम होता है, फॉर एग्जाम्पल एमपीपीएससी का जो एग्जाम होता है, वहां से इससे क्वेश्चंस आते हैं, तो आप उसके लिए आप खरीद सकते हो, पर केवल प्रीलिम्स के लिए, ठीक है, केवल प्रीलिम्स के लिए आप इसको पढ़ सकते हो। जो फॉर एग्जाम्पल मैं मध्य प्रदेश में रहती हूँ तो मध्य प्रदेश में जैसे कि जो पीईबी के एग्जाम्स होते हैं उसके लिए आप इसको पढ़ सकते हो, ग्रुप सी ग्रुप डी के जो एग्जाम्स होते हैं उसके लिए आप पढ़ सकते हो। बट यूपीएससी सीएससी के लिए मैं इसको आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगी। जो यूपीएससी के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसके लिए मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगी इस बुक को कि आप इस बुक से पढ़िए, क्योंकि यूपीएससी में क्या होता है, डीपली पूछा जाता है। ओके, अब बात करते हैं कि और अच्छे से ये ल्यूसेंट की बुक का जो सामान्य ज्ञान का सेक्शन है वो कैसे कवर किया जाए, तो उसी का सॉल्यूशन है ये वाली बुक। देखिए ये वाली बुक, ये वाली जो बुक है, ये सामान्य ज्ञान वास्तुनिष्ठ संभावित प्रश्नों के लिए है। ये भी ल्यूसेंट पब्लिकेशन द्वारा प्रकाशित की जाती है। ये देखिए, ल्यूसेंट की ही किताब है वास्तुनिष्ठ प्रश्न की। ठीक है? तो अब मैं इस बुक की बात करूँ तो ल्यूसेंट जैसे कि आपने कवर कर लिया, ठीक है? आपने पढ़ लिया ल्यूसेंट तो आप इससे क्वेश्चन ज़रूर लगाइएगा। क्योंकि देखिए, इसमें प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं और आपको इससे क्या होता है, आपको एक आइडिया लग जाता है कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है? अब आइडिया आपको जैसे ही लगा, आप जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे इसमें, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं डेफिनेटली आपको वो चीज़ें याद हो जाएँगी। और एसएससी रेलवे की एक खास बात ये है कि वो क्या क्वेश्चंस रिपीट करती है। ठीक है, अगर प्रीवियस ईयर के आप क्वेश्चन पेपर लगाओगे और अभी का क्वेश्चन देखोगे तो आपको ये खुद रियलाइज़ होगा कि जो रेलवे और एसएससी का पोर्शन है, वो हमेशा क्या होता है, जो क्वेश्चंस होते हैं, वो रिपीट होते हैं। तो आपको क्या करना है, इस बुक को पढ़ने के बाद डेफिनेटली इस बुक को ज़रूर पढ़िएगा, इस वाली बुक को। क्योंकि इसमें क्या होगा, जो सेक्शन यहाँ पे फॉर एग्जांपल कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट छूट गया तो ये ये जो बुक है वो आपका कवर करा दे ओके तो मेरा तो आपको यही सजेशन है कि अगर आप एसएससी या रेलवे की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको ये बुक खरीदनी चाहिए जीएस सेक्शन के लिए, और ये दोनों बुक खरीदनी चाहिए अगर आप अच्छे से कवर करना चाहते हो जीके या जीएस का सेक्शन ओके तो ये मेरा पर्सनल सजेशन था और बाकी मैंने आपको बता दिया कि इस बुक को किस तरीके से कवर करिए सेक्शन वाइज कवर कीजिए, ठीक है? क्योंकि देखिए इसमें हर एक छोटा छोटा सेक्शन दिया हुआ है, प्राचीन भारत का एक अलग सेक्शन मध्यकालीन भारत का एक अलग सेक्शन और आधुनिक भारत का अलग सेक्शन ठीक है? तो आप क्या करिए छोटा छोटा जो पार्ट्स में उसको डिवाइड कर दीजिए देन धीरे धीरे आप क्या कीजिए कवर करते जाइए और मल्टीपल टाइम रिविजन करते जाइए। यकीन मानिए मेरा ये जो बुक है, आप इसको एक महीने में कंप्लीट कर सकते हो, पर ऐसा है कि रिवीजन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। रिवीजन करने में थोड़ा टाइम लगेगा, आपको इसको रटने में थोड़ा टाइम लगेगा, वो इसलिए क्योंकि ये क्या फैक्ट्स कवर करती है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करती है, ओके? तो यह आपको डेफिनेटली बुक लेनी चाहिए। और एक चीज और मैं आपको बता देती हूँ, जो ये बुक है कि चूंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करती है, इस वजह से आप इसको एक कहानी की तरह नहीं पढ़ सकती, आपको केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ही याद रहेंगे। ये जो मैं आपको पहले ही पानीपत के युद्ध का आपको क्या दे चुकी हूँ, एग्जाम्पल दे चुकी हूँ। तो दोस्तों यही था आज का हमारा वीडियो कि इस बुक को कैसे आप कवर करें, और अगर अच्छे से आपको कवर करना है क्वेश्चंस को तो इस बुक को जरूर खरीदिए, जो वास्तुनिष्ठ प्रश्न वाली बुक है, ओके? तो यही था दोस्तों कि इस बुक को कैसे कंप्लीट किया जाए, कैसे कवर किया जाए। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.